देख रहे हैं Abhivyakti india News. इस समय हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जनपद में और सोनवल स्टेशन पे। तो सोनवल स्टेशन की आप तस्वीर हमारे वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। अ, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा लग रहा है, कई लाइनें बिछ चुकी हैं और लगभग मान के चलिए नब्बे प्रतिशत सोनवल का जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है। जिस जगह हम खड़े हैं ये है प्लेटफॉर्म, यहाँ से एंड होता है और इधर आप देखेंगे वीडियो में तो प्लेटफॉर्म का कार्य चल रहा है। बाकायदा इसे रोलर वोलर चला दिया गया, बस इसकी लेवलिंग का काम बाकी है और जल्द से जल्द इस काम को कंप्लीट करने के लिए ऊपर से आदेश भी आ गया है कि मार्च अप्रैल में इसका उद्घाटन होना है। जो गा-, दिलदार नगर से ghazipur Ghat station का जो है, अ, काम चल रहा है, उसका निर्माण कराया जा रहा है। मार्च अप्रैल में इस प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर दिया जाएगा माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा। और ये लाइनें देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच और एक छः, इधर छः लाइनें बनाई जा रही हैं दोस्तों। जो छः लाइनें बनाई जा रही हैं, ऐसा कुछ लोग का कहना है ये, अ, सोनवल स्टेशन यह है, कुछ लोग का कहना है जंक्शन है, लेकिन अभी तक, अ, क्लियर नहीं हो पाया है ये क्या बनाया जा रहा है। लेकिन स्टेशन, अ, के नाम से आमतौर पर लोग इसे बोल रहे हैं कि ये स्टेशन है। और हम बताते हैं कि ये लाइनें जो बिछाई जा रही हैं, अ, लगभग ये प्रोजेक्ट आज से पाँच छः साल पहले स्टार्ट हुआ था, लेकिन, अ, काम तेज़ी से चल रहा था। अब जिसे आखिरी चरण में इसका मतलब काम है। और देखिए अलग से एक लाइनें लगाई गई हैं, दो लाइन तो वो है और ये एक अलग से लगाई गई है। तो अब इसके बारे में भी हम जानेंगे इंजीनियर से कि क्या है मामला, इसे अलग से क्यों लगाया गया है। जो एक लाइन उधर वाली आप देख रहे हैं वो लाइन स्टार्ट है अभी, ये इस पर तो निर्माण कार्य चल रहा है, अभी काम तेज़ी से चल रहा है, लेकिन वो वाली जो लाइन है वो स्टार्ट है। जो ताड़ीघाट स्टेशन से दिलदार नगर स्टेशन के जो बीच, अ, ट्रेनें चलती हैं, लगभग एक ट्रेन है जो दिन भर में तीन बार चलती है, उसका नाम बदल दिया जाता है और वो तीन बार चलती है। एशिया की, अ, सबसे अलग ही वो ट्रेन, अ, मानी जाती है। एक ही ट्रेन है जो दिन भर में तीन बार चलती है और लगभग बीस किलोमीटर की दूरी तय करती है। पहले जो इस पर ट्रेनें हुआ करती थी कोयले से चलती थी, उसके बाद डीजल से, उसके बाद इलेक्ट्रिक से कर दी गई। आप देख सकते हैं जो सिंगल लाइन की थी। लेकिन जब ये, अ, ghazipur, अ, Ghat station से जुड़ जाएगा तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। यहाँ के जो लोग हैं ghazipur Ghat station जाना चाहेंगे तो आराम से चले जाएंगे, वहाँ से बनारस, बलिया, ऐसे जहाँ भी ज़िले में वो जाना चाहेंगे आसानी से वो जा सकते हैं। और इसमें अभी कई काम होना बाकी है। देखिए पटरियाँ बिछा दी हैं, इसमें अभी डा-, गिट्टी भरना है। तो इस पे एक जुगाड़ वाला ट्रैक्टर आता है जो उसी से इसे फिल किया जाएगा। और आगे हम बढ़ते हैं, ये आपको नाली दिख रही होगी।
यहाँ एक लगाया जाएगा पाइपलाइन, यहाँ से लगेगी, जो ट्रेनें यहाँ से आएंगी जैसे बन के चलेगी या कहीं से आएगी तो पानी भरने के लिए यहाँ पे काम किया जाएगा। जो भी ट्रेनें रहेंगी यहाँ खड़ी हो जाएगी, यहाँ से पाइपलाइन से बोगी में भर दिया जाएगा। ये है सोनवाल स्टेशन। थोड़ा सा हम आगो, आगे आपको लिए चलते हैं। देखिए इधर एक लाइन इधर भी बनाई जा रही है। तो लगभग आज से दस साल बीस साल को मद्देनज़र रखते हुए इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी कि आने वाले वक्त में कई ट्रेनें यहाँ से चलाई जाएंगी, इसलिए एक अल-, अलग से भी बगल से भी लाइन गई है। लगभग तीन प्लेटफॉर्म यहाँ पे बनाए जाएंगे। यहाँ पे देखिए कर्मचारी भी लगे हैं, काम कर रहे हैं, वर्कर भी कुछ नज़र आ रहे हैं और कुछ मशीनें भी लगी हैं। तो आइए हम आपको ऊपर लिए चलते हैं। देखिए ट्रैक्टर वैक्टर लगे हैं, सारी मशीनें लगी हैं और काम चल रहा। जब रेल राज्य मंत्री Manoj shina जी थे, इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी और बहुत ही कहा जाए पूर्वांचल में एक लाइफ लाइन ये साबित होगी। ये प्रोजेक्ट को लेके काफ़ी खुशी है लोगों में। और अब देख सकते हैं इधर ट्रैक्टर वैक्टर आ रहा है और देखिए और ये लगभग अब इसमें देखिए थोड़ी बहुत मिट्टी अभी डालनी है, मिट्टी पड़ने के बाद और इसे सही हो जाएगा। ऊपर आपको थोड़ा दिखाते हैं जो लाइनें हैं लाइट वाली, इलेक्ट्रिक से भी कर दिया गया, जो भी ट्रेनें होंगी अब इलेक्ट्रिक से चलेगी। और आप करीब से देखते हैं वहाँ पे जो स्टेशन के लिए बनाया गया है रूम, वहाँ पे जो भी कर्मचारी रहेंगे इसी में रहेंगे, अपना वहीं से टिकट काटेंगे और उसी में रहेंगे। और इधर वर्कर देखते हैं जो पटरियाँ इसे बिछाई जा रही है और उसमें जो गिट्टियाँ हैं इसमें भरी जाएगी। और इधर देख, हम कहेंगे थोड़ा दिखाएं इधर, देखिए पटरियों को कैसे सही किया जा रहा है, इसको सही लेवल में इसे मिलाया जा रहा है, इसे बोल्ट लगाया जा रहा है, इसे टाइट किया जा रहा है। आइए आपको हम करीब से दिखाते हैं पटरियों में कैसे कसा जा रहा है। ये देखिए जो पहले ये रहता था स्लीपर इसे बोलते हैं, ये पहले लकड़ी का हुआ करता था, लेकिन अब सीमेंटेड इसे बनाया जा रहा है। आप देख सकते हैं। क्या चाचा कब तक काम पूरा होगा घाट तक का? मार्च अप्रैल तक? मार्च अप्रैल तक घाट तक जुट जाएगा? जुट जाएगा। अब मऊ वाले की क्या हालचाल है? मऊ वाला भी जुटेगा? अभी वो ठंडे बस्ते में दोस्तों आपको दिखाते हैं। देखिए ये दादा कैसे अभी से रख रहे हैं, हर पटरी उस पर लगाया जाएगा। और ये भैया जो लोग हैं इसे पटरियों को मतलब फिक्स कर रहे हैं कि मतलब हिले ना। तो तमाम कर्मचारी लगे हुए हैं। और ये थी सोनवाल की अपडेट हम दे रहे थे उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जनपद से। rail come road bridge जो बनाया जा रहा है, यही जो लाइन है आगे से कट के चली जाएगी ghazipur Ghat station, वहाँ से जिसको आना जाना होगा वो अपना जाएगा।